Hey everyone, welcome to Eazy Pharma. तो गाइस आज हम यहाँ पे स्टार्ट कर रहे हैं आपकी यूनिट फोर, जो कि यहाँ पे रहने वाली है कम्युनिकेशन स्किल। अब देखिए कम्युनिकेशन स्किल क्या होता है, इसको फुल डिटेल में यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं। तो जैसे कि सब्जेक्ट हमारे यहाँ चल रहा था Community Pharmacy एंड मैनेजमेंट, जो कि हमारा D Pharma सेकेंड ईयर का है अकॉर्डिंग टू न्यू सिलेबस। तो स्टार्टिंग की थ्री यूनिट हमारी यहाँ पे कंप्लीट हो चुकी हैं। आज हम यहाँ पे स्टार्ट करें आपकी यूनिट फोर communication skills. अब देखिए पूरी यूनिट को यहाँ पे हम कोशिश करेंगे टू से थ्री video lacture में यहाँ पे इसको फिनिश करने की। तो चलिए देख लेते हैं कम्युनिकेशन स्किल यहाँ पे क्या होता है। अब देखिए video lacture को आपको स्टार्टिंग से लेकर बिल्कुल लास्ट तक देखना है। अब ऐसा आपको क्यों करना है, क्योंकि आपका जो ये टॉपिक है पूरी आपकी जो ये यूनिट है एग्जाम के पर्पज़ से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको हो सकता है एग्जाम में रखा हुआ मिल जाए। साथ ही में देखा जाए हमारी जो पर्सनल लाइफ है या एक तरह से हमारा जो प्रोफेशन है यहाँ पे फार्मेसी, देखा जाए तीनों ही पर्पज़ से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमारी ये यूनिट है। क्योंकि देखिए एक तरह से भी क्या होता है कम्युनिकेशन, एक तरह से आप अपनी बात को दूसरे तक पहुँचा रहे हैं, किस तरह से आप पहुँचा रहे हैं, कि आपके मैनर से किस तरह से आप दूसरे के सामने पेश आते हैं, तो वही सब क्या है एक तरह से हमारे यहाँ पे कम्युनिकेशन है। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। यकीन मानिए पूरी यूनिट आप यहाँ पे फिनिश भी कर लेंगे और आपको यहाँ पे बिल्कुल भी बोर नहीं होगा रत्ती भर भी। तो चलिए देख लेते हैं। अब पहले हम समझते हैं कम्युनिकेशन एक तरह से होता क्या है। यहाँ पे कम्युनिकेशन स्किल हम पहले समझ जाएंगे, थोड़ा सा यहाँ पे हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, तो ईजिली पूरी यूनिट हमें यहाँ पे समझ में आ जाएगी। कुछ इस तरह से हम समझते हैं। मान लीजिए क्या है भाई, यहाँ पे टू फ्रेंड है, जैसे कि मान लीजिए एक फ्रेंड ये है, दूसरा फ्रेंड ये है। अब आपस में क्या कर रहे हैं, यहाँ पे ये बातचीत कर रहे हैं। तो इस बंदे के पास क्या है, कोई आइडिया है, मान लीजिए इसको कोई विचार आया, अब इसने किसको बताया, अपने फ्रेंड को बताया। तो एक तरह से इस बंदे के पास जो आइडिया है, कोई भी बात है, कोई भी आइडिया है, अब इस बात को तो एक तरह से दूसरे तक पहुंचा रहा है। इस तक एक तरह से क्या कर रहा है, ये ट्रांसमिट कर रहा है, ट्रांसफ़र कर रहा है अपनी बात को। कैसे कर रहा है, काफ़ी टाइप से इसके टाइप में हम देखेंगे। जैसे भाई फेस टू फेस भी कर सकता है, लाइक जैसे मॉडर्न वर्ल्ड चल रहा है तो भाई फेसबुक, Instagram या एक तरह से व्हाट्सअप, उसके थ्रू कर सकता है, डायरेक्टली फ़ोन करके कर सकता है, साथ में लेटर्स वगैरह के थ्रू कर सकता है। कुछ तो काफ़ी सारी चीज़ें जिनके थ्रू एक तरह से अपनी बात को, अपनी आइडिया को इस फ्रेंड तक एक तरह से ये पहुँचा सकता है। तो एक तरह से यहाँ पे क्या हो रहा है, जो इसके पास आइडिया है, कोई भी एक तरह से कह सकते हैं मैसेज है, वो यहाँ पे एक तरह से ट्रांसफ़र हो रहा है। किसके पास हो रहा है, इसके पास हो रहा है, किसके थ्रू हो रहा है, ये हम इसके टाइप में देखेंगे, यानी किस मीडियम के थ्रू हो रहा है। एक तो फेस टू फेस हो गया बिल्कुल डायरेक्ट, एक किसी मीडियम के थ्रू हो गया। तो ये जो एक तरह से बात यहाँ तक पहुँचाई जा रही है, इसी को हम क्या कहते हैं, यहाँ पे कम्युनिकेशन कहते हैं, यानी अपनी बात को दूसरे तक कम्युनिकेट करना, और इसी कम्युनिकेशन को एक तरह से हम कम्युनिकेशन स्किल कहते हैं। तो ये एक तरह से क्या होता है, हमारा पूरा यूनिट का नाम है। तो I think आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा। फर्स्ट यहाँ पे हम देख लेते हैं इसकी डेफिनेशन। तो डेफिनेशन वही है जो हमने अभी आपको बताया, जैसे कि communication is the process. Communication क्या है, एक प्रोसेस है बाय which, जिसके थ्रू इंफॉर्मेशन is transmitted. एक तरह से हमारे पास जो इन्फॉर्मेशन उसको हम क्या करते हैं, ट्रांसमिटेड करते हैं बिटवीन इंडिविजुअल्स। इंडिविजुअल्स यानी टू और मोर पर्सन। अब देखिए एक तरह से जब भाई बात करते हैं, जैसे आप फेस टू फेस अपने फ्रेंड से बात कर रहे हैं तो दो भी हो सकते हैं भाई, एक तो आप एक दूसरा आपका फ्रेंड है, या उससे ज़्यादा भी यहाँ पे हो सकते हैं। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, एक तरह से या तो कोई टू एक तरह से दो बंदे हैं, दो फ्रेंड हैं, या एक तरह से उससे ज़्यादा भी यहाँ पे हो सकते हैं। That an understanding response result. अब देखिए एक तरह से यहाँ पे कम्युनिकेशन कब हमारा कामयाब होता है। जैसे मान लीजिए आपने अपने फ्रेंड से कहा भाई ये बात है, हम ऐसा कुछ कर सकते हैं, तो उसने आपको फीडबैक दिया हाँ भाई बिल्कुल कर सकते हैं। तो एक तरह से एक ऐसी कम्युनिकेशन जिसका आपको रेस्पॉन्स एक तरह से फीडबैक मिल जाए, उसी को यहाँ पे हम क्या कहते हैं, कम्युनिकेशन कहते हैं। आई थिंक आपको अच्छे से समझ में आया होगा कम्युनिकेशन यहाँ पे क्या होता है, यानी अपनी बात को दूसरे तक कम्युनिकेट करना, पहुँचाना, ट्रांसफ़र करना और उसका फीडबैक मिलना, ये क्या होता है यहाँ पे कम्युनिकेशन स्किल होता है। चलिए अब यहाँ पे हम देख लेते हैं एलिमेंट्स ऑफ कम्युनिकेशन स्किल। अब देखिए यहाँ पे जो एलिमेंट है, तो डायरेक्टली तो एलिमेंट आपको समझ में आने से रहे, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे एक एग्जांपल लेंगे। एग्जांपल हम किसका लेने वाले हैं, अब देखिए जैसे हम आपको यहाँ पे पढ़ा रहे हैं तो एक तो एग्जांपल लेंगे हम अपना और एक लेंगे हम आपका। एक कहानी की तरह हम समझेंगे पूरे ही टॉपिक को, जिससे ईजिली हमें यहाँ पे समझ भी आ जाएगा, से आप भी यहाँ पे बिल्कुल भी बोर नहीं होंगे। इसको देखने से पहले हम समझ लेते हैं इस डायग्राम को। ये डायग्राम हमने इस वजह से बनाया जिससे आपको पूरा अच्छी तरीके से समझ में आ जाए। और देखिए डायग्राम अगर ये एग्जाम में आप बना के आते हैं तो काफ़ी अच्छे मार्क्स आपको मिल सकते हैं। इसको हम यहाँ पे समझ लेते हैं। जैसे कि फर्स्ट आता है यहाँ पे सेंडर। अब देखिए यहाँ पे सेंडर कौन है, यहाँ पे हम हैं। हम ऐसा क्यों कर रहे हैं, मान लीजिए एक तरह से भी क्या कर रहे हैं, हम कम्युनिकेट कर रहे हैं अपनी बात को, किस तक कर रहे हैं, आप तक कर रहे हैं। तो हम यहाँ पे क्या हुए, यहाँ पे सेंडर हुए। यानी सेंडर कौन होता है, जो एक तरह से अपनी बात को सेंड करता है, एक तरह से सोर्स होता है जिसके थ्रू आइडिया एक तरह से जा रहा है। कहाँ तक जा रहा है, यहाँ पे रिसीवर तक जा रहा है। तो मान लीजिए जैसे हम आपको ये पढ़ा रहे हैं, अभी यहाँ यूट्यूब पे पढ़ा रहे हैं, तो फर्स्ट हम क्या करें, अभी हमें एक आइडिया आया, हम आए कि भाई हमें बच्चों को पढ़ाना चाहिए, तो एक तरह से हम कौन हुए, यहाँ पे सेंडर हुए। साथ ही हमारे पास जो आइडिया था हमने इसको क्या किया, एक तरह से इसको इनकोडिंग कर दिया। इनकोडिंग का यहाँ पे मतलब होता है एक तरह से कन्वर्ट कर देना, एक तरह से रिकॉर्ड कर देना। तो यहाँ पे हमने क्या किया, एक तरह से रिटर्न कर दिया, हमने आपके यहाँ पे नोट्स बना दिए। अभी नोट्स जो है एज ए मैसेज के फॉर्म में यहाँ पे बन गए। तो क्या हुआ, सेंडर हमने क्या किया, यहाँ पे एक मैसेज दिया। मैसेज क्या है, हमारे पास ये नोट्स हैं, हमने ये बनाए। साथ ही में एक तरह से चैनल या मीडियम, इसको हम कहते हैं यहाँ पे माध्यम। अब एक तरह से हम क्या करें, यूट्यूब के थ्रू क्या करें, video lacture रिकॉर्ड करें। आप कहाँ पढ़ा रहे हैं, यूट्यूब पे पढ़ा रहे हैं। तो हमने इसके थ्रू क्या किया, आपको लेक्चर किया, हमने अपलोड किया, आपके पास नोटिफिकेशन आया सर ने लेक्चर अपलोड किया, तो आप एक तरह से कौन हुए, यहाँ पे रिसीवर हुए, यानी हम सेंडर हुए। हमने क्या किया, एक तरह से इसको नोट्स बनाए एक तरह से, साथ ही में हमने क्या किया, यूट्यूब के थ्रू यहाँ पे अपलोड किया, आप रिसीवर है, आपके पास ही पहुँच गया। आप क्या हुए, आप यहाँ पे प्राप्त करता हुए, क्योंकि एक तरह से आपने इसको रिसीव किया। अब आप यहाँ पे क्या करेंगे, एक तरह से डिकोडिंग एक तरह से क्या करते हैं भाई, आप इसको समझते हैं, अंडरस्टैंड होते हैं, और जिस तरह से आपको अच्छा लगता है। जैसे कि आप क्या करते हैं भाई, कमेंट करते हैं हमें, कोई लेक्चर आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ जाते हैं तो आप कमेंट कर देते हैं सर वेरी नाइस या वेरी इन्फॉर्मेटिव, इस तरह से आप कमेंट करते हैं। तो आपका जो एक तरह से फीडबैक है, आपकी जो कमेंट है वो एक तरह से चैनल की जो कमेंट बॉक्स होती हैं उसके माध्यम से एक तरह से हमें भी मिल जाती हैं। तो आई थिंक आपको समझ में आएगा पूरा फंडा यहाँ पे क्या चल रहा है। यानी एक तरह से एक दोस्त दूसरे दोस्त तक अपनी बात पहुँचा रहा है, लेकिन किस माध्यम से पहुँचा रहा है, कौन कौन से स्टेप आ रहे हैं, तो यही तो हम यहाँ पे देख रहे हैं। जैसे हम यहाँ पे सेंड करते हमने नोट्स बनाए, मैं हमने रिटर्न फॉर्म में एक मैसेज आपको बना दिया, पूरी पीडीएफ बना दी, और हमने आपको पढ़ा दिया एक तरह से किसके, हमने यूट्यूब पर हम पढ़ा रहे हैं, साथ में आप रिसीवर हो गए।
आपने देखा, फीडबैक दिया और एक तरह से कमेंट के माध्यम से हम तक आपका वो फीडबैक पहुँच गया। तो इस तरह से क्या होती है, पूरी हमारी ये प्रोसेस होती है। तो सीधा तो नहीं है भाई एक तरह से फेस टू फेस आप बात करें वो तो अलग बात है, लेकिन किसी माध्यम से कर रहे हैं तो उसको पहुंचाने में ये स्टेप तो आएंगे यहाँ पे। तो I think आपको समझ में आया होगा एक तरह से ये हमारे पूरे ही जो एलिमेंट्स हैं यहाँ पे ये क्या रहने वाले हैं। अब चलिए यहाँ पे हम देख लेते हैं इनको पॉइंट टू पॉइंट, यानी एक तरह से जो पॉइंट हमने देखे हैं यहाँ पे थोड़ा थोड़ा इनके अंदर भी देखना होगा। अब भाई समझ तो आप गए अच्छे से, लेकिन समझने के नंबर आपको एग्जाम में तो नहीं मिलने वाले, ये आपके नॉलेज के पर्पज़ से, लेकिन एक तरह से जो आपने समझा है वैसे आप अच्छे से समझ गए तो इनके अंदर टू से थ्री लाइन्स आप बना के लिख सकते हैं। हमने यहाँ पे लिखवाई हुई है, आप चाहें तो इनको लिख सकते हो, आप अच्छा लग रहा है आपको कुछ अपने पास से लिखना तो आप वहाँ पर वो भी लिख सकते हैं, लेकिन कंटेंट आपको इतना लिखना है जितना आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा मार्क्स के अकॉर्डिंग। जैसे the main elements of communication process are as follow. जैसे देखिए फर्स्ट होता है यहाँ पे सेंडर, या इसको हम इनकोडर भी कह देते हैं, और सेकंड होता है यहाँ पे हमारा मैसेज, एक तरह से हम मैसेज जो भेज रहे हैं, क्या हमें बात करनी है, क्या हमारे पास आइडिया है, उसी को मैसेज कहते हैं। मीडियम चैनल एक तरह से किस माध्यम से उस बात को हम दूसरे तक पहुँचा रहे हैं। साथ ही में यहाँ पे रिसीवर, रिकॉर्डर और साथ ही में लिसनर भी एक तरह से सुन रहा है, साथ में फीडबैक, वो एक तरह से क्या करता है अपना वहाँ पे फीडबैक देता है। एक तरह से हम एग्जांपल और देखें, जैसे आप भी व्हाट्सअप पे बात करते हैं तो आपने क्या किया, व्हाट्सअप पे जैसे आप मैसेज करते हैं तो व्हाट्सअप पे क्या करते हैं, आपको लगा सर से पीडीएफ मांग लें नोट्स की, तो आपने क्या किया वहाँ पे भाई क्या क्या मतलब रिटर्न के अपने अपने आइडिया क्या क्या एक तरह से कमेंट में चेंज कर दिया। वो कमेंट एक तरह से व्हाट्सअप के माध्यम से, चैनल है मीडियम उसके माध्यम से हम तक आई, हमने उसका रिप्लाई दिया और एक तरह से व्हाट्सअप के माध्यम से आप तक वो फीडबैक पहुँच गया। तो इस तरह से भी आप इसको समझ सकते हैं, जैसा आपको अच्छा लगे। इसके बाद भी आपका कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। सिर्फ फर्स्ट यहाँ पे होता है सेंडर, जिसको इनकोडर भी हम कहते हैं। The creator of idea, ये कौन होता है, एक तरह से क्रिएटर ऑफ आइडिया, जिसको एक तरह से आइडिया है, जिसको अपनी बात एक तरह से आप तक पहुँचानी है। साथ ही में और message is known as source और साथ ही में सेंडर। अब देखिए सेंडर को यहाँ पे हम सोर्स भी कह सकते हैं क्योंकि सेंडर के थ्रू यहाँ पे मैसेज आ रहा है, यानी हमारे through. A sender could be an individual और ए ग्रुप। अब देखिए एक तरह से कोई एक सिंगल पर्सन या टू पर्सन हो सकते हैं या एक ग्रुप भी यहाँ पे हो सकता है। साथ ही में the sender act as a transmitter of the message. अब देखिए हम कौन है, एक तरह से हम सेंडर है, जैसे हम एग्जांपल यहाँ पे ले रहे हैं, तो हम आपको एक तरह से एक ट्रांसमीटर की तरह यहाँ पे हम वर्क कर रहे हैं। हम क्या कर रहे हैं, एक तरह से मैसेज को आप तक ट्रांसफर कर रहे हैं, तो एक ट्रांसमीटर की तरह यहाँ पे हम वर्क कर रहे हैं। नेक्स्ट हम देख लेते हैं यहाँ पे मैसेज, जिसको हम कहते हैं यहाँ पे संदेश। अब देखिए एक तरह से संदेश के फॉर्म में यहाँ पे हम अपने नोट्स को देख सकते हैं। भाई हमारा जो आप तक मैसेज हम बोल के पहुँचा रहे हैं, नोट्स के थ्रू पहुँचा रहे हैं, तो ये क्या होता है हमारा मैसेज, जो आइडिया हमारे पास आया, जो जिसको एक तरह से हम भेज रहे हैं, वही क्या होता है एक तरह संदेश या मैसेज। और जैसे लाइक हम लेटर वगैरह भेजते हैं, उसकी यहाँ पे हम बात कर लेते हैं। Message refers to the stimulus that the sender transfer to the receiver, यानी क्या होता है मैसेज जो होता है कह सकते हैं वो एक तरह से क्या होता है भाई, मैसेज को लेटर होता है जिसको एक तरह से सेंडर से रिसीवर तक जाता है। साथ ही में देख लेते हैं यहाँ पे मीडियम यानी चैनल, जिसको हम कहते हैं माध्यम, किस माध्यम से जा रहा है। तो देखिए माध्यम क्या होता है, तो माध्यम या चैनल एक तरह से play an important role of means of transmitting the message. एक तरह से माध्यम जो होता है या चैनल जो होता है मीडियम होता है, सबसे ज़्यादा जो एक तरह से मेन इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया जाता है वो उसी के थ्रू किया जाता है, क्योंकि उसी के थ्रू क्या होता है एक तरह से जो मैसेज होता है उसको वहाँ पे ट्रांसफ़र किया जाता है, यानी मीडियम, लाइक जैसे आपका व्हाट्सअप है उसके थ्रू आप करते हैं। हम देख लेते हैं मोस्टली द मीडियम और चैनल आर इन रिटन और ओरल फॉर्म। अब देखिए मोस्टली जो हमारे क्या होते हैं मीडियम होते हैं, या तो ओरल फॉर्म में होते हैं जैसे फेस टू फेस हम कर लेते हैं, फ़ोन वगैरह बात कर लेते हैं। नेक्स्ट होते हैं यहाँ पे रिटर्न फॉर्म, मोस्टली तो एक तरह से यही हमारे देखे जाते हैं। साथ ही में visual channels are more popular. अब देखिए विजुअल चैनल हम क्यों कह रहे हैं, क्योंकि एक तरह से मान लीजिए आप न्यूज़ देख रहे हैं तो वहाँ पे क्या होता है भाई जो एंकर वगैरह आता है डायरेक्टली आपको बता रहा है कि भाई न्यूज़, न्यूज़ वगैरह चल रही है, तो एक तरह से आप देख के विजुअल करके आपको ईजिली वो समझ में आ जाता है और वही एक तरह से मोर पॉपुलर है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं यहाँ पे रिसीवर। रिसीवर कौन होता है, एक तरह से जो मैसेज को वहाँ पे कंटेन कर रहा है यानी ऑब्टेन कर रहा है। जैसे the person who receive the message and understand it. मान लीजिए आप तक हमारे भाई लेक्चर पहुंचा, आपने इसको समझा तो आप रिसीवर हो गए, आपने इसको यहाँ पे अंडरस्टैंड किया और साथ ही में आपने फीडबैक वहाँ पे दे दिया। यहाँ पे लास्ट में हम देख लेते हैं फीडबैक। तो फीडबैक का यहाँ पे क्या मतलब होता है, सीधा सीधा क्या होता है, जैसे आप यहाँ पे लेक्चर देख रहे हैं तो भाई आपको अच्छा लग रहा है तो आप फीडबैक हमें देंगे, नहीं लग रहा है तो नहीं देंगे। तो ये तो एक तरह से हमारे यूट्यूब का मसला हो गया। लेकिन क्या होता है, मान लीजिए आप फेस टू फेस बात कर रहे हैं तो फेस टू फेस में क्या होता है, अगर दूसरा आपको उसका आंसर ना दे, फीडबैक ना दे, तो अधूरा अधूरा लगता है। भाई आपने किसी को बात बताई, हाँ भाई चल इस तरह से कर लेते हैं, तो उसने कुछ फीडबैक ही नहीं दिया है, तो एक तरह से उसका रिजल्ट वहाँ पे नहीं निकल रहा है। इसलिए फीडबैक यहाँ पे कह सकते हैं हमारा इंपॉर्टेंट एलिमेंट होता है यहाँ पे कम्युनिकेशन का। अगर एक तरह से यहाँ पे जो फीडबैक होता है वहाँ पे एब्सेंस रहता है, तो जो सेंडर है जिसने एक तरह से मैसेज भेजा वो यहाँ पे वेरीफाई कैसे कर पाएगा कि एक तरह से जो रिसीवर है जिसने मैसेज को ऑब्टेन किया उसको समझ में भी आया है या नहीं। तो इस तरह से क्या होती है हमारी पूरी यहाँ पे ये प्रोसेस होती है। देन चलिए अब यहाँ पर हम देख लेते हैं टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन। अब देखिए अभी तक तो हमने देखा एक तरह से क्या होता है हमारा कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन क्या होता है, अपनी बात को दूसरे तक पहुंचाना। लेकिन अब हम देखेंगे कितने टाइप से इस बात को पहुंचा सकते हैं। तो चलिए अब हम देख लेते हैं इसके टाइप्स। अब इसके टाइप्स अगर यहाँ पर हम देखें तो हमारे टू कैटेगरीज में डिवाइडेड है। जैसे फर्स्ट यहाँ पर होता है बेस्ड ऑन कम्युनिकेशन चैनल, यानी एक तरह से अपनी बात को किसी दूसरे तक जब हम किसी चैनल किसी माध्यम के हिसाब से पहुँचाते हैं यानी उसके थ्रू पहुँचाते हैं तो हमारा इस कैटेगरी में आ जाएगा। और इसमें हमारे टू टाइप के होते हैं। फर्स्ट हो गया यहाँ पे हमारा वर्बल, जिसको एक तरह से हम कहते हैं मौखिक, यानी अपनी बात को किसी दूसरे तक बोल के पहुँचाना, यानी ओरल हो जाएगा हमारा यहाँ पे, जिसके अंदर फेस टू फेस आ जाएगा, साथ में डिस्टेंस, फेस टू फेस आमने सामने बात करना, डिस्टेंस जैसे फ़ोन वगैरह पर हम बात कर लेते हैं। अच्छा इसमें रिटर्न आ जाएगा, जैसे फिलहाल हम आपको क्या कर रहे हैं रिटर्न करके यहाँ पे हम आपको समझा रहे हैं ओरली यानी मौखिक रूप से, तो इसके अंडर में आ जाएगा। इसके ऊपर पूरा सेपरेटली हम टॉपिक आगे देखने वाले हैं। साथ ही में इसमें नेक्स्ट आता है यहाँ पे नॉन वर्बल। देखिए मौखिक बोलकर और यहाँ पे नॉन वर्बल यानी अमौखिक, बिना बोले किसी को अपनी बात समझा देना। आप समझ रहे होंगे यहाँ पे हम क्या कहना चाह रहे हैं। जैसे मान लीजिए आपकी बॉडी लैंग्वेज अभी, तो आपकी बॉडी लैंग्वेज, आपके खड़े होने का, बैठने का स्टाइल, एक तरह से आपकी जो फेशियल एक्सप्रेशन है, तो वो सब इसी में आ जाती है। यानी नॉन वर्बल बिना बोले किसी को अपनी बात समझा देना, वो नॉन वर्बल में आ जाएगा। तो एक तरह से ये हमारे सिलेबस में दिया हुआ है यहाँ पे वर्बल। नेक्स्ट हम देख लेते हैं यहाँ पे based on style and purpose, तो इसके अंदर हमारा फॉर्मल और इनफॉर्मल आ जाएगा। तो चलिए यहाँ पे हम देख लेते हैं जैसे कि हमारे सिलेबस में दिया हुआ है वर्बल कम्युनिकेशन। अब देखिए यहाँ पे आप थोड़े से कंफ्यूज सिलेबस में इसके हो सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे मान लीजिए हमने टॉपिक अभी डिस्कस किया डेफिनेशन और इसके टाइप्स।
तो आप सोच रहे होंगे सर यहाँ पे सेकंड टॉपिक तो आप पढ़ा ही नहीं रहे, डायरेक्टली आप थर्ड पर आ रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या है, एक लॉजिक वाइज अगर हम देखें तो इसके टाइप्स देखने के बाद हमें यहाँ पे वर्बल कम्युनिकेशन डिस्कस करना होगा, जब भी आपको एक तरह से सीधे समझ में आएगा, क्योंकि इसको वर्बल को समझे बिना एक तरह से आपको ये वाला टॉपिक समझ में नहीं आएगा। तो एक तरह से स्टेप बाय स्टेप हम इसको डिस्कस करेंगे। अब देखिए आपके जो एग्जाम वगैरह में पूछा जाता है आपसे टॉपिक वाइज पूछा जाता है, ऐसे नहीं है आपके सिलेबस वाइज पूछा जाएगा। तो जैसा आपको टॉपिक आ रहा है उसी के हिसाब से आप वहाँ पे लिख के आएंगे। चलिए अब यहाँ पे हम देख लेते हैं वर्बल कम्युनिकेशन हमारा क्या होता है, यानी एक तरह से मौखिक रूप से अपनी बात को किसी दूसरे तक पहुँचाना, यानी वर्बल कम्युनिकेशन। अब देखिए वर्बल कम्युनिकेशन की डेफिनेशन देखने से पहले बिल्कुल नॉर्मल यहाँ पे हम इसको बिल्कुल ईजी तरीके से समझें तो ओरल कम्युनिकेशन क्या होता है, एक कम्युनिकेशन होता है जिसके अंदर क्या होता है अपनी आइडिया को या एक तरह से अपनी बात को किसी दूसरे तक पहुंचाना, क्या करके डिफरेंट टाइप के लैंग्वेजेस का यूज़ करके या डिफरेंट टाइप के वर्ड का यूज़ करके। तो वही एक तरह से हमारा क्या होता है यहाँ पे वर्बल कम्युनिकेशन होता है, यानी मौखिक रूप से मुंह के थ्रू बोल के या एक तरह से डिफरेंट टाइप की जो हमारी लैंग्वेजेस वर्ल्ड में प्रेजेंट है उनके थ्रू हम अपनी बात को किसी दूसरे तक पहुँचा रहे हैं, एक तरह से वर्बल कम्युनिकेशन हो रहा है। अब यही हमारा सारा यहाँ पे लिखा हुआ है, काफ़ी ज़्यादा ईजी है। जैसे verbal communication is the communication, verbal communication क्या होता है, एक कम्युनिकेशन होता है इन विच जिसके अंदर some types of languages is used. अब जिस तरह का बंदा होगा, मान लीजिए कोई बंगाली है तो बंगाली में बात करेगा, कोई एक तरह से भाई हिंदी बोलता है बिल्कुल प्योर वाला तो हिंदी में बात करेगा, कुछ जो इंग्लिश में बात करते हैं वो इंग्लिश में बात करेंगे, वो एक तरह से बस ओरली कर रहे हैं लेकिन डिफरेंट टाइप की लैंग्वेज में यूज़ की जाती हैं। साथ में इट इज़ ए कंडीशन। अब देखिए इसमें आप चाहें तो यहाँ पे टू से थ्री लाइन में डेफिनेशन को कंप्लीट कर सकते हैं, लेकिन एग्जाम में आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे। एग्जाम में आपको कम मार्क्स मिलेंगे जब एक तरह से जितने आपसे पूछे जा रहा है उतने में आप लिख के आएंगे। तो आप ये ना सोचें टू से थ्री लाइन में इसको लिख आएंगे पूरे मार्क्स मिल जाएंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। एग्जामिनर आपका कंटेंट देखता है ना कि आपकी नॉलेज, क्योंकि नॉलेज तो आपके पास होती है। आप जब कॉपी चेक होगी, जब कोई आपको यहाँ पर नॉलेज देखी जा रही, जब देखा जाएगा आपका यहाँ पे रिटर्न क्या हुआ यानी लिखा हुआ। इसमें हम देख लेते हैं इट इज़ ए कम्युनिकेशन। ये क्या है, कम्युनिकेशन है इन विच जिसके अंदर words are use to deliver the message orally. एक तरह से क्या होता है माउथ के थ्रू हम वर्ड का यूज़ करते हैं ओरली दूसरे तक अपनी बात पहुंचाने के लिए, मैसेज को डिलीवर करने के लिए। आल्सो है ओरल कम्युनिकेशन, देखिए माउथ से बोला है तो ओरल कम्युनिकेशन के नाम से भी हम इसको जानते हैं। इस नाम से आपसे एग्जाम में आ जाए तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। यहाँ पे आपका वर्बल कम्युनिकेशन है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं it is more natural and informal. आप देखिए ओरल से ज़्यादा भी नेचुरल क्या होगा, क्योंकि भाई ओरल जो एक तरह से आवाज़ है इंसान की भी ऊपर वाले ने दी है, तो एक तरह से ये बहुत ही ज़्यादा नेचुरल होता है। साथ ही में people spend eighty five percent of their working time in communication oral. आप देखिए एक तरह से जो दुनिया में लोग जी रहे हैं, जैसे कि मान लीजिए हम तुम लोग जी रहे हैं, तो क्या करते हैं हमारा जो एक तरह से टाइम यानी टाइम स्पेंड होता है, अभी हम चाहे तो काम कर रहे हैं, चाहे एक तरह से हम लैब में हम स्टडी कर रहे हैं, एक तरह से क्या है भाई कोई फंक्शन वगैरह है, तो एट्टी फाइव परसेंट बोल के हम क्या करते हैं एक तरह से अप, हम अपना टाइम स्पेंड करते हैं। अब ऐसा तो नहीं है भाई पूरा दिन क्या कहते हैं हम मतलब सोमसाम रहते किससे बोलते चालते नहीं है, तो ऐसा तो कुछ नहीं होता है। जैसा आप भाई लैब्स वगैरह में होते हैं, आप क्लासरूम में बैठे होते हैं फ्रेंड्स वगैरह, तो क्या होता है भाई बोल के तो सारे काम करते हैं, तो एट्टी फाइव परसेंट हमारा यहाँ पे ओरल यानी वर्बल कम्युनिकेशन आ जाएगा। फिफ्टीन परसेंट में एक तरह से बिना बोले, जैसे क्या होता है, कोई बंदा आपने देखा है ना भी आपका कोई फ्रेंड है गुस्से में है तो आप समझ जाएंगे भी गुस्से में है। चलिए अब यहाँ पे हम देख लेते हैं इसके एडवांटेजेस। तो देखिए एडवांटेजेस आप जितने चाहें अपनी तरफ से बना के लिख सकते हैं, क्योंकि एक तरह से कॉन्सेप्ट आपको यहाँ पे क्लियर हो चुका है। तो जैसे इसमें हम देख लेते हैं it is not a time consuming process. अब देखिए एक तरह से आप किसी से ओरली बात करें, चाहे तो आप फ़ोन पर बात करें, चाहे आप फेस टू फेस बात करें, तो बहुत ही कम टाइम लगता है। मान लीजिए किसी से आपने कोई बात पूछी, उसने डायरेक्टली आपको फीडबैक दे दिया, तो बहुत ही कम एक तरह से टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस होती है। साथ में चीप एंड इफेक्टिव। अब देखिए भाई फेस टू फेस बात करें या फ़ोन पर बात करें तो बहुत ही ज़्यादा एक तरह से चीप है, यानी बहुत ही ज़्यादा सस्ती है। फ़ोन पर भी अगर हम बात देखें तो पहले काफ़ी ज़्यादा रिचार्ज महंगे होते थे, आजकल इतना कुछ नहीं है। और फेस टू फेस तो बिल्कुल एक तरह से मतलब सस्ती है। साथ में इट प्रोवाइड प्रोवाइड फीडबैक, एक तरह से बहुत ही अच्छा फीडबैक हमें हाथों हाथ मिल जाता है। साथ में it is the best medium for discussion, एक बहुत ही अच्छा यहाँ पे क्या होता है मीडियम होता है, डायरेक्टली आप बात कर सकते हैं फ़ोन पे या फेस टू फेस। साथ में मेक एन इमीडिएट इम्पैक्ट, एक तरह से प्रभाव क्या होता है डायरेक्टली। आप मान लीजिए फेस टू फेस बात कर रहे हैं तो डायरेक्टली भी आंखों में आंख मिलाकर आप बात करते हैं, तो इस तरह से क्या होता है मतलब थोड़ा सा इंपैक्ट भी डायरेक्टली पड़ता है। लेकिन चलिए अब यहाँ पे हम देख लेते हैं इसके कुछ डिसएडवांटेजेस, जैसे कि it is difficult to express fact. अब देखिए कुछ हमारे इस तरह के फैक्ट होते हैं जिनको हम एक्सपेरिमेंट वगैरह करके दिखा सकते हैं, ना कि एक तरह से ओरली हम उनको समझा सकते हैं, तो ये एक तरह से इसका डिसएडवांटेजेस है। साथ में it is not suitable in every condition, orally एक तरह से बोल के समझाना किसी को हर एक कंडीशन में सुटेबल नहीं होता है। साथ में oral communication is not suitable for long message, long message में भी ओरल कम्युनिकेशन एक तरह से सुटेबल नहीं होती है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं यहाँ पे टाइप्स ऑफ वर्बल कम्युनिकेशन। आप देखिए वर्बल एक तरह से मौखिक रूप से कितने टाइप की होती है वर्बल, जैसे फर्स्ट होती है वन टू वन, जिसको एक तरह से फेस टू फेस के नाम से भी हम जानते हैं, जैसे कि हमारे सिलेबस में सेपरेटली पूछा हुआ है। साथ में ओवर द टेलीफोन या मोबाइल, जिसको हम कहते हैं यहाँ पे डिस्टेंस। अब देखिए आपसे डायरेक्टली ये पूछा जा सकता है एग्जाम में बिल्कुल सेपरेटली क्वेश्चन की फॉर्म में, क्योंकि आपके जो सिलेबस है उसमें डायरेक्टली सेपरेटली यहाँ पे दिया हुआ है। तो इसके अंदर फर्स्ट हम देख लेते हैं वन टू वन यानी फेस टू फेस। अब भाई इसमें कुछ ऐसी बात है जिनको एक तरह से आप सब पहले से जानते हैं, तो इतना डीपली यहाँ पे जाने की ज़रूरत नहीं है। फेस टू फेस हम सभी जानते हैं एक तरह से भाई आप फ्रेंड हैं या आप किसी के भी साथ में बात कर रहे हैं तो एक तरह से फेस टू फेस करें, यानी बिल्कुल वन टू वन है, वो भी एक है आप भी एक है, तो बिल्कुल आमने सामने खड़े होकर आप बात कर रहे हैं तो हमारा एक तरह से फेस टू फेस हो गया। आमने सामने हम क्या करते हैं भाई किसी कोई बात बताते हैं, उसको अच्छी लगी तो ठीक है वो अच्छी बताएगा, नहीं लगी तो नहीं बताएगा, अपना फीडबैक वो दे देगा हाँ या ना में, वो तो एक तरह से डिपेंड करता है कम्युनिकेशन पे किस तरह की आपकी बात है। तो इसके अंदर हम देख लेते हैं oral communication can be done in the form of face to face communication. तो एक तरह से हमारी जो ओरल कम्युनिकेशन यानी वन टू वन कम्युनिकेशन ये एक तरह से डन होती है, कंप्लीट होती है फेस टू फेस एक तरह से बात करके। So it is also known as face to face conversation, एक तरह से फेस टू फेस कन्वर्सेशन यानी बातचीत भी हम कह सकते हैं। नेक्स्ट हम देख लेते हैं इन दिस, इसके अंदर communication one person talk to another directly. क्या होता है इसके अंदर जो एक बंदा है वो दूसरे बंदे से एक तरह से डायरेक्टली बात करता है। जैसे कि मान लीजिए एक बंदा यहाँ पे है, दूसरा यहाँ पे है, तो एक तरह से डायरेक्टली इससे बात कर रहा है यानी फेस टू फेस कर रहा है। साथ में face to face communication is an effective, क्या होती है, बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होती है क्योंकि इंसान बिल्कुल आमने सामने खड़ा है, यानी इफेक्टिव वे है किस चीज़ का कम्युनिकेशन करने का। It, it involve personal contact, और एक तरह से पर्सनली भी हम बात कर सकते हैं। मान लीजिए बिल्कुल सिंगल है, एक दूसरा बंदा एक आप हैं, आपको कोई पर्सनल बात शेयर करनी है तो कोई नहीं, आप अकेले हैं, तो एक तरह से फेस टू फेस आप उसको ईजिली उसके साथ शेयर कर सकते हैं, यानी एक तरह से पर्सनल कॉन्टैक्ट। तो आई थिंक आपको समझ में आया होगा। अब हम देखेंगे कुछ इसके एलिमेंट, यानी फर्स्ट हमने देखा वर्बल कम्युनिकेशन, सेकंड हम देखा उसके टाइप। उसके टाइप में फर्स्ट हम देख रहे हैं फेस टू फेस यानी वन टू वन। अब इसके अंदर कुछ हम इसके एलिमेंट देखेंगे। अब देखिए क्या होता है, भाई हम फेस टू फेस बात कर रहे हैं तो कुछ तो ऐसे मतलब हम एलिमेंट यूज़ करेंगे जिससे एक तरह से हम इसमें यूज़ करेंगे, मतलब इनको हम इसके अंदर यूज़ करेंगे। फर्स्ट होता है यहाँ पे वर्ड। भाई आप बात कर रहे हैं बिना वर्ड के आप बात तो नहीं कर सकते हो, एक तरह से ये हमारा इसमें आएगा। साथ ही में टोन यानी सुर, किस सुर में आप बात कर रहे हैं वो इसके अंडर में आएगा। साथ ही में बॉडी लैंग्वेज, बात करते टाइम आपकी बॉडी लैंग्वेज यानी शारीरिक भाषा वहाँ पर क्या थी, तो ये तीनों एक तरह से इसके अंडर में आते हैं। जैसे फर्स्ट आता है यहाँ पे वर्ड यानी आपके शब्द। भाई आप किसी से बात कर रहे हैं तो कुछ शब्द तो आप बोलेंगे जब भी तो दूसरे को सुनाई देंगे। जैसे words play an important role in communication to deliver the message to the listener, यानी आप यहाँ पे बोल रहे हैं और आप एक तरह से वर्ड का यूज़ कर रहे हैं। जैसे मैं आपसे कह रहा हूँ कि मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, तो एक तरह से मैंने वर्ड का यूज़ किया पढ़ाने वाले जो हैं और आप तक ही पहुँचा, तो आप क्या कर रहे हैं एक तरह से सुन रहे हैं। तो क्या होता है, वर्ड एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं कम्युनिकेशन में, यानी किसमें, फेस टू फेस वाले में। इसमें क्या होता है, जो एक तरह से मैसेज होता है उसको डिलीवर किया जाता है, एक तरह से सुना जाता है किसके थ्रू, जो लिसनर होता है जिससे हम एक तरह से बात कर रहे हैं यानी सुनने वाला। नेक्स्ट हम इसके अंदर देख लेते हैं मतलब इसी का पॉइंट, जैसे in this we choose respectful word. अब देखिए इसके अंदर क्या होता है, सीधा सीधा काफ़ी सोचने समझने वाली बात है। हम जब किसी से बात करते हैं तो ये तो हमारे ऊपर है, हम चाहें तो उससे अच्छे से बात कर लें, इज्जत के साथ में बात कर लें, चाहे हम उससे बदतमीज़ी से बात कर लें। तो बहुत ही टाइप के एक तरह से हम चूज़ कर सकते हैं रेस्पेक्टफुल वर्ड। तो यहाँ पे क्या होता है, अभी जो हमसे बड़ा है हमें उसकी इज्जत वहाँ पे करनी चाहिए, अच्छे से रेस्पेक्ट के साथ में बात करनी चाहिए, क्योंकि वो भले ही आपकी इज्जत नहीं कर रहा लेकिन आपको तो उसकी करनी चाहिए, क्योंकि आपके मैनर आपके अपने पास है, दूसरे के उसके पास है। तो ऐसा नहीं वो गलत वर्ड यूज़ कर रहा है तो आप भी गलत वर्ड यूज़ करें। तो एक तरह से क्या होता है, बहुत ही अच्छे रेस्पेक्टफुल वर्ड आप इसके अंदर यूज़ कर सकते हैं। ये आपकी एक तरह से पर्सनल चॉइस है, आपकी इथिक्स है, आपके एक तरह से मैनर्स हैं। इन अवर कम्युनिकेशन ही अपनी कम्युनिकेशन के अंदर, and we should care the level of listener, एक तरह से हम केयर सकते कर सकते हैं लिसनर की जो एक तरह से सुन रहा है। To made a communication useful, मान लीजिए आप किसी से अच्छे से बात करें, आपने अच्छे यूज़ वर्ड यूज़ किए, तो एक तरह से वो जो आपकी कम्युनिकेशन है आप उसको इफेक्टिव बना सकते हैं, यूज़फुल। अच्छे से बात की तो एक तरह से यूज़फुल बन गई। आप बदतमीज़ से गालियाँ देकर बात करें तो यूज़फुल कहाँ बनेगी, वो एक तरह से भी ऐसी हो जाएगी कि लड़ाई पे एक तरह से कह सकते हैं मारने मरने को राज़ी हो जाते हैं लोग, मतलब तैयार हो जाते हैं। यहाँ से हमारा यहाँ पे हो सकता है। नेक्स्ट होता है यहाँ पे टोन, यानी टोन ऑफ वॉइस, एक तरह से आपकी जो आवाज़ है उसका स्वर। अब देखिए एक तरह से हम कह सकते हैं टू बंदे आपस में बात कर रहे हैं तो कुछ एक बंदा इतनी तहजीब के साथ में बात कर रहा है, आपके बात करने का स्वर ना ही तो ज़्यादा तेज़ है ना ही ज़्यादा एक तरह से आपका स्लो है, इतना है कि दूसरे को अच्छे से समझ में आ रहा है, आप रिस्पेक्ट के साथ बात करें।
तो एक तरह से आपकी जो आवाज़ का स्वर है, कहते हैं ना बहुत ही ज़्यादा सुरीली आवाज़ है, तो इस तरह से क्या होता है मतलब ये भी इफेक्ट डालता है सीधा, और ये भी एक तरह से इसका एलिमेंट होता है। The tone of voice is a mixture of various verbal feature, बहुत ही टाइप के वर्बल फ्यूचर, जैसे कि मान लीजिए आपका वॉल्यूम क्या है, कितनी स्पीड से आप बोलते हैं, स्पीड यानी गति क्या है आपकी, साउंड किस साउंड में आप बोलते हैं, यानी कुछ लोगों के पास पतली होती है, कुछ की भारी होती है, थोड़ा एज के हिसाब से भी होता है। साथ में पीस, गति एक तरह से स्पीड देखा जाए तो सिमिलर है। एंड साथ में वॉइस क्वालिटी, आपकी वॉइस की क्वालिटी क्या है। अब वॉइस की क्वालिटी की यहाँ बात ही आ गई तो जैसे कि भी अरिजीत सिंह है, तो अरिजीत सिंह सिंगर अभी सभी उसको पसंद करते हैं, तो सीधा सीधा हम कह सकते हैं जो अरिजीत सिंह यहाँ पे सिंगर हैं तो सीधा उनकी आवाज़ की जो स्वर है, क्वालिटी है, स्पीड है, वो सब क्या है एक तरह से बहुत ही ज़्यादा मेंटेन है। तो ये सब चीज़ एक तरह से डिपेंड करती है टोन ऑफ वॉइस यानी टोन पर। नेक्स्ट होता है यहाँ पे बॉडी लैंग्वेज। आप देखिए मान लीजिए आप किसी से बात कर रहे हैं तो इसका हम एग्जांपल लेते हैं जैसे इंटरव्यू। क्या होता है जब कोई बंदा इंटरव्यू देने जाता है तो उसकी जो बॉडी लैंग्वेज होती है, जो एक तरह से क्या होता है जो इंटरव्यू लेने वाला पर्सन होता है वो डायरेक्टली उससे बात तो करता है, लेकिन उसकी बॉडी लैंग्वेज पे बात करने से भी ज़्यादा ध्यान देता है। यानी एक तरह से जो बॉडी लैंग्वेज होती है एक तरह से देखा जाए तो हमारी नॉन वर्बल कम्युनिकेशन होती है, बिना बोले एक तरह से हमारी बॉडी इंडिकेट कर देती है किस तरह का एक तरह से बंदा है, क्या एक तरह से इसके डिसिप्लिन है, क्या मैनर एक तरह से क्या इथिक्स है इसकी लाइफ में। तो body language is a non verbal communication होता है एक तरह से इनमें जिसके अंदर वेरियस फिजिकल बिहेवियर, एक तरह से हमारा जो फिजिकल बिहेवियर है are use to deliver message, वही एक तरह से दूसरे बंदे को मैसेज डिलीवर कर देते हैं। भाई किस तरह से आप अपना शरीर ला रहे हैं, किस तरह से आपके हाथ पाँव में क्या एक तरह से आपका डिसिप्लिन, खड़े होने का स्टाइल, बैठने का स्टाइल, उसे एक तरह से दूसरे बंदे को मैसेज वो पहुंचा देते हैं। तो हम देख लेते हैं यहाँ पे body language covers various actions of the body. एक तरह से हमारी जो बॉडी लैंग्वेज है डिफरेंट टाइप के जो हमारे एक्शंस हैं उनको वहाँ पे कवर कर लेती है। कौन कौन से एक्शन, जैसे यहाँ पे वॉकिंग स्टाइल, आप कैसे टहलते, क्या चलने फिरने का आपका स्टाइल है। डिफरेंट फेशियल एक्सप्रेशन, आप क्या कर रहे हैं आपके फेशियल एक्सप्रेशन कैसे, आप किसी भी देख के गुस्सा हैं, खुश हैं, या कुछ लोग ऐसे होते हैं एक तरह से मतलब खुश होते हैं फिर भी गुस्से में दिखाई देते हैं, कुछ लोग जो गुस्से में होते हैं फिर भी खुश दिखाई देते हैं। तो इस तरह से क्या होता है मतलब डिफरेंट टाइप का हमारे यहाँ पे हो सकता है। साथ में these actions depend upon the state of mind and attitude of the person. अब देखिए ये एक तरह से किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है, तो बॉडी लैंग्वेज सीधा सीधा हम कह सकते हैं जो एक तरह से उनकी मेंटल स्टेट है। कुछ लोग क्या होते हैं जिनका एक तरह से जो माइंड होता है थोड़ा सा मतलब सेट नहीं होता है, मेंटल टाइप के होते हैं, तो उनकी बॉडी लैंग्वेज आपको अलग मिलेगी, कुछ अजीबोगरीब हरकतें। कुछ ऐसे होते हैं एक तरह जो बंदे एटीट्यूड के साथ में जीते तो उनके चलने फिरने का स्टाइल अलग है, उनका फ़ोन पर बात करने का स्टाइल अलग है। तो एक तरह से हम कह सकते हैं मतलब एटीट्यूड, ये एक तरह से जो बॉडी लैंग्वेज है एटीट्यूड और एक तरह से माइंड, किस तरह का माइंड आप सेट रखते हैं एक दूसरों के प्रति, तो एक तरह से यहाँ पे डिपेंड होता है। साथ में यहाँ पे एडवांटेजेस हम देख लेते हैं, जैसे फास्टर फीडबैक, फीडबैक एकदम मिल जाता है, very easy to prepare, easily हम बात कर सकते हैं। साथ में information is covered clearly, clearly information हम पता कर सकते हैं। मान लीजिए हम किसी से बात कर रहे हैं तो बात हमें समझ नहीं आई तो हम दोबारा पूछ सकते हैं, यानी बिल्कुल क्लियर कर सकते हैं। रिसोल्व मिसअंडरस्टैंडिंग, यही वाला पॉइंट है। मान लीजिए कोई आपसे बात कर रहे हैं कि भी हाँ ये कर ले, तो आपको समझ में नहीं आया तो आप क्या कहेंगे, जी दोबारा बताइए। तो इस तरह से क्या हो जाता है मतलब आप दोबारा उसको मिसअंडरस्टैंडिंग को एक तरह से क्लियर कर सकते हैं। साथ में इफेक्टिव कम्युनिकेशन होती है क्योंकि फेस टू फेस आंखों में आंखें मिला के आप बात करिए। साथ में डेवलपमेंट कॉन्फिडेंस, आप जब किसी के सामने एक तरह से खड़े होकर बात करते हैं थोड़ा सा कॉन्फिडेंस भी एक तरह से आ जाता है। साथ में पर्सनल कॉन्टैक्ट, आप एक तरह से जो अपनी पर्सनल थिंग है, अपनी बातें हैं, वो पर्सनली आप शेयर कर सकते हैं फेस टू फेस। साथ में यूज़फुल इन डिफ़िकल्ट सिचुएशन, कुछ ऐसी सिचुएशन होती है जिनमें एक तरह से भाई बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल ये एक तरह से हो जाता है। अब यहाँ पर हम देख लेते हैं कुछ इसके डिसएडवांटेज, जैसे ईजिली फॉरगेटन। भाई क्या होता है, फेस टू फेस हमने बात की, अभी हमने बात की एक घंटे बाद कुछ याद नहीं रहा, भाई क्या कहा तूने मैं तो भूल गया। तो इस तरह का जो होता है मतलब थोड़े से इसके डिसएडवांटेजेस यहाँ पे हो सकते हैं। साथ में not useful for long distance, face to face हम बात करें तो कितनी दूर तक कर लेंगे, कोई बंदा कुछ ज़्यादा ही डिस्टेंस है तो भाई बोल के जितना दूर तक हम उससे अपनी आवाज़ पहुँचा सकते हैं वहीं तक एक तरह से हम कह सकते हैं। तो फेस टू फेस कम्युनिकेशन ज़्यादा लॉन्ग डिस्टेंस पे एक तरह से यूज़फुल नहीं है। साथ में ग्रेटर स्कोप फॉर एरर्स, और एक तरह से एरर होने के स्कोप भी काफ़ी होते हैं। किसी बंदे ने कहा कुछ, आपने कुछ और समझ लिया और आपने कुछ और काम कर दिया तो एरर वहाँ पे हो गई, इस तरह से हम कह सकते हैं। पे लास्ट पॉइंट हम देख लेते हैं इसमें, it is not suitable in every condition, और एक तरह से फेस टू फेस कम्युनिकेशन हर एक कंडीशन में सुटेबल नहीं होती है। देन चलिए यहाँ पे सेकंड हम देख लेते हैं ओवर द टेलीफोन. अब देखिए इसके अंदर हमने मोबाइल भी यहाँ पे लिखा हुआ है, तो आप यहाँ पे समझ सकते हैं जो प्रेजेंट टाइम हमारा चल रहा है, तो टेलीफोन तो बहुत ही कम यहाँ पे यूज़ किए जा रहे हैं, मोबाइल बहुत ही ज़्यादा यूज़ किए जा रहे हैं। तो सभी के पास एक तरह से मोबाइल है, सभी एक तरह से फ़ोन पर बात भी करते हैं, तो हम यहाँ पे कह सकते हैं बहुत ही ज़्यादा ईजी हमारा ये पॉइंट है। चलिए देख लेते हैं यहाँ पे ये टेलीफोन या एक तरह से मोबाइल इज़ एन इंस्ट्रूमेंट. क्या है भाई, एक तरह से हमारा इंस्ट्रूमेंट ही तो है, एक तरह से यंत्र है। दैट सेंड, जो एक तरह से सेंड करता है और साथ में रिसीव करता है इन्फॉर्मेशन। आपने किसी से फ़ोन किया, आपने उसको बताया हाँ भाई ये बात है, तो एक तरह से आपने इन्फॉर्मेशन सेंड की, उसने वहाँ पे सुनी, उसने रिसीव की, तो एक तरह से क्या हो रहा है, इन्फॉर्मेशन का ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है। Usually by means of electricity. क्या होता है भाई, आपका जो मोबाइल है आप उसको लाइट से चार्ज करते हैं, उसके बाद तो सारा काम यहाँ पे हो रहा है। तो एक तरह से हम कह सकते हैं एक तरह से इलेक्ट्रिसिटी का यूज़ करके एक तरह से उसके माध्यम से। Telephone is one of the best ways of communicate. एक तरह से कह सकते हैं जो प्रेजेंट टाइम चल रहा है तो मोबाइल जो है एक तरह से हमारा ये टेलीफोन एक बेस्ट वे है एक तरह से कम्युनिकेट करने का, अपनी बात को किसी और तक पहुंचाने का। नेक्स्ट पॉइंट हम देख लेते हैं, it is an emergency, a telephone can save your life. अब देखिए इसको आप समझ सकते हैं क्या होता है, कुछ टाइम क्या होता है अचानक से किसी की तबीयत वगैरह डाउन हो जाना, ज़्यादा बिगड़ जाना, तो उस कंडीशन में क्या होता है अचानक से इमरजेंसी में डॉक्टर वगैरह को बुला लेते हैं, तो क्या होता है एक तरह से आपकी लाइफ जो है वो बच सकती है। एक्सीडेंटल केस वगैरह होते हैं, क्या होता है भाई एम्बुलेंस वगैरह को फ़ोन कर देते हैं, तो उस तरह से यहाँ पे कहने का मतलब है। साथ में telephone conversation is a more challenging than face to face conversation. अब देखिए आप फेस टू फेस बात कर लीजिए या एक तरह से आप फ़ोन पे बात कर लीजिए, तो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट आपको वहाँ पे देखने को मिलेगा। क्या होता है हमारे जो एक तरह से फेशियल एक्सप्रेशन होते हैं वो टोटली वहाँ पे अब्सेंस रहते हैं। साथ में आई कॉन्टैक्ट जो एक तरह से आँखें में आँख डाल के आप बात करते हैं वो भी एक तरह से वहाँ पे एब्सेंस रहता है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं यहाँ पे एडवांटेजेस इसके। तो देखिए टाइम सेविंग क्या होता है, डायरेक्टली आपने फ़ोन किया, बात कर ली, आप चिट्ठी भेजते तो बहुत ज़्यादा टाइम लगता, तो आपने कोई चिट्ठी नहीं भेजी, डायरेक्टली आपने उससे बात कर ली है ओरली। साथ में नेक्स्ट हम देख लें यहाँ पे कन्वीनियंस क्या होता है, सुविधा। अभी फ़ोन क्या है, एक आपके पास सुविधा है। नेक्स्ट यहाँ पे स्पीड क्या होता है, आप स्पीड के साथ में जितना जल्दी चाहें वहाँ पे बात कर सकते हैं। साथ में इमीडिएटली फीडबैक, हाथों हाथ आपने क्या किया, ओरली बात की, उधर से आपको फीडबैक मिल गया, उसका आंसर तो एकदम मिल जाता है। सब इफेक्टिव कम्युनिकेशन इफेक्टिव, साथ में चीपर बहुत ही ज़्यादा सस्ती होती है। इस टाइम में अगर हम देखें जो एक तरह से मोबाइल वगैरह के रिचार्ज है तो बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे मतलब पहले महंगे होते थे, लेकिन फिलहाल इतना कुछ नहीं है। इसमें डिसएडवांटेजेस में यहाँ पे लेक ऑफ पर्सनल टच क्या होता है, जब एक तरह से हम कह सकते हैं फेस टू फेस हम बात करते हैं तो क्या होता है, एक पर्सनल टच होता है, वो यहाँ पे एब्सेंस रहता है। Totally depend on the voice, और आवाज़ के ऊपर पूरा डिपेंड रहता है। भाई मान लीजिए आवाज़ कट कट के आ रही है, क्या होता है नेटवर्क प्रॉब्लम है, इंटरनेट कनेक्शन के ऊपर डिपेंड एक तरह से रहना पड़ता है। साथ में यहाँ पे प्राइवेसी कंसर्न क्या होता है, कुछ प्राइवेसी बातें ऐसी होती हैं उनको फ़ोन पे एक तरह से भी सिक्योर नहीं है तो हम वहाँ पे नहीं कर सकते। साथ में यहाँ पे चांसेस ऑफ मिसअंडरस्टैंडिंग क्या हो गया, मान लीजिए नेटवर्क में कुछ दिक्कत है, एक तरह से हम कह सकते हैं कुछ फ़ोन पे है भाई, दूसरे ने दूसरी बात की, एक तरह से हमने कुछ और समझ लिया, तो वहाँ पे क्या हो सकता है, मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है। या मान लीजिए ज़्यादा शोर शराबा है तो वहाँ पे क्या हो रहा है, बंदा क्या कुछ रहा है, दूसरा कुछ और समझ रहा है, तो वो भी यहाँ पे हो सकता है। साथ में can not act a evidence क्या होता है, आप देखिए ये एडवांटेजेस भी है डिसएडवांटेजेस है। जैसे कुछ लोग क्या होता है भाई रिकॉर्डिंग वगैरह ऐड कर लेते हैं तो एक तरह से एविडेंस हो जाता है, लेकिन एक तरह से ये कुछ ही लोग करते हैं जिनका कोई पर्पस होता है। नेक्स्ट हम यहाँ पे मतलब कह सकते हैं कि कोई मतलब एविडेंस नहीं होता है। आपने रिटर्न फॉर्म में दिया तो एक तरह से एविडेंस है, आपने बात की चलिए ठीक है बात खत्म हो गई तो एविडेंस कुछ नहीं होता है। साथ में डिपेंड ऑन इंटरनेट कनेक्शन, तो आजकल का देखा जाए मान लीजिए अभी एक तरह से क्या कर रहे हैं आप व्हाट्सअप किसी से बात कर रहे हैं तो सीधा सीधा है भाई आप क्या कर रहे हैं, मतलब आपने कॉल वगैरह की है उसको किसी दूसरे को, तो एक तरह से कनेक्शन अच्छा है तो बात हो जाएगी, नहीं है तो नहीं होगी। तो देखिए आपका जो टॉपिक है यहाँ पे ये कंप्लीट हो जाता है। कंप्लीट आपका यहाँ पे क्या हुआ है, पूरा टॉपिक नहीं हुआ है। एक तरह से फर्स्ट हमारा definition and types of communication skill, second यहाँ पे वर्बल कम्युनिकेशन जिसमें एक तरह से वन टू वन और ओवर द टेलीफोन. तो ये एक तरह से हमारे टू टॉपिक यहाँ पे कंप्लीट हो चुके हैं। अब हमारा जो नेक्स्ट यहाँ पे टॉपिक रहेगा उसमें हम डिस्कस करेंगे रिटर्न कम्युनिकेशन स्किल, साथ में बॉडी लैंग्वेज, उसके बाद एक तरह से हमारा ये और ये। तो एक यहाँ पे अगर हम देखें तो टू video lacture हमारे और रहेंगे जिसमें पूरी यूनिट हमारी यहाँ पे कवर हो जाएगी। तो आपको video lacture कैसा लगा आप हमें कमेंट करके बताएं, और इससे रिलेटेड आपका कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। आपका कोई पर्सनल डाउट है आप हमसे Instagram पे क्लियर कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप इजीली हमसे ज्वाइन हो सकते हैं और अपने डाउट वहाँ पे क्लियर कर सकते हैं। तो हम मिलते हैं जल्दी आपसे नेक्स्ट video lacture में। तो अगर आपको video lacture अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स साथ भी शेयर करें, एंड चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें।